वजह से तापमान में काफी गिरावट दर्ज की गई है। देश में श्री अन्न को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार लगातार काम कर रही है। इसी क्रम में हैदराबाद स्थित भारतीय श्री अन्न अनुसंधान संस्थान को ग्लोबल सेंटर फॉर एक्सीलेंस बनाया गया है। इस विषय पर भारतीय श्री अन्न अनुसंधान संस्थान की निदेशक Dr. C. Tara Satyavathi से बात की हमारे संवाददाता ओपी यादव ने।
भारत सरकार श्री अन्न को बढ़ावा देने के लिए लगातार काम कर रही है। संयुक्त राष्ट्र संघ की पहल से साल 2023 को अंतर्राष्ट्रीय श्री अन्न वर्ष मनाए जाने की घोषणा होने के बाद लगातार इस पे काम हो रहा है। अभी हमारे साथ भारतीय श्री अन्न अनुसंधान संस्थान के निदेशक Dr. C. Tara Satyavathi मौजूद है। आइए बात करते हैं अब तक पूरे साल में क्या स्थिति रही और अब मार्च तक और अन्य क्या कार्यक्रम होंगे जिससे millets को बढ़ावा मिले और किसानों की आमदनी बढ़े। अभी क्या स्थिति है श्री अन्न को लेकर, जो कैंपेन चला उससे लोगों में कितना फायदा हुआ, जागरूकता कितनी हुई?
पिछले साल जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ millets जो घोषित किए हैं और वो कंक्लूजन जो होगा मार्च 2024 में, इसके तहत बहुत सारा अवेयरनेस लोगों में बढ़ी है, लोगों को millets के बारे में जानकारी प्राप्त हुई है और उनके जो फ़ायदे हैं, उनके सेवन से जो फ़ायदा मिलेगा लोगों की समझ में आने लगी हैं और बहुत सारे व्यंजन भी बनने लगे हैं, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स खुले हैं, बहुत सारे एफ पी ओस बने हैं और रिसर्च भी काफ़ी ज़ोर से हो रही है और कई तरह के कार्यक्रम कॉलेजेस में, स्कूल्स में, यूनिवर्सिटीज़ में, सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में हो रहे हैं। इसके अलावा पिछले साल का जो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी इंडिया ने लिया है उसमें भी millets के बहुत सारे व्यंजन हर एक इवेंट में, हर एक खाने में, मतलब लंच हो, ब्रेकफास्ट हो, डिनर हो, हर एक इसमें millets को उन्होंने इस्तेमाल किया है और millets के तरह तरह के व्यंजन बना के लोगों को ये दिखाए हैं कि millets जो है श्री अन्न है, जो उनसे हम तरह तरह के व्यंजन बना सकते हैं और वो हमारे हेल्थ के लिए भी फ़ायदेमंद हैं।
प्रधानमंत्री ने ग्लोबल मिलेट रिसर्च सेंटर की भी घोषणा की थी आपके इंस्टीट्यूट को, अभी उसमें क्या प्रगति है और अब उसमें कुछ क्या नया हो रहा?
indian millets जो है उसमें एक वर्ल्ड क्लास रिसर्च फैसिलिटी जिसमें सारे एडवांस्ड इक्विपमेंट, टेक्नोलॉजी वगैरह करने वाला एक फैसिलिटी डेवलप कर रहे हैं और वो हमारे भारतीय श्री अन्न अनुसंधान संस्थान के प्रांगण में ही बन रही है। उसके लिए जो भी हमको ड्राइंग्स करना है, डिज़ाइन करना है, इक्विपमेंट फाइनलाइज करना है, वो सब हमने ई एफ सी के फॉर्म में प्रपोज करके council, Indian council of agriculture research को हमने सबमिट किया है और उसी बेसिस पे मतलब सालाना कितने वो करना है, कैसे करना है, वो सब चीज़ें चालू हैं। और अभी हमें वो वर्ल्ड क्लास रिसर्च फैसिलिटी का वो बिल्डिंग वगैरह, वो स्ट्रक्चर्स बनाने का भी हमें एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल मिला है और बाकी कार्रवाई चल रही है और इक्विपमेंट को भी आ, मतलब प्रोक्योर करने का भी वो कार्यक्रम चल रहा है। तो हमारे तरह से जो भी साइंटिफिक इनपुट और टेक्निकल इनपुट्स जो देना है, जो प्रोक्योर करना है, वो सारे प्रोसेस चालू हैं। ये तीन साल के लिए प्रोग्राम है, तो तीन साल में हम ये पूरा बजट को एक्सपेंड करेंगे और मिलेट्स के लिए एक इंटरनेशनल लेवल की एक बढ़िया सा वर्ल्ड क्लास रिसर्च फैसिलिटी करेंगे।
अब तक वहां से कितने युवा प्रशिक्षित हो चुके हैं और अब किस तरह की डिमांड्स यूथ लेकर आ रहे हैं जिनमें वो नया स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं?
हाँ, हमारे यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी बिजनेस इंक्यूबेटर जो है न्यूट्री हब के नाम से जाना जाता है और उसमें अभी तक लगभग 400 प्लस स्टार्टअप्स उद्यमी शुरू हुए हैं और वो देश के अलग-अलग जगह पे अपने अपना बिजनेस और स्टार्टअप्स एस्टेब्लिश किए हैं। और जो हमारा न्यूट्री हब वाला मॉडल है उसको रेप्लिकेट करने के लिए दूसरे देश भी आगे आ रहे हैं और हमसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारे देश में भी इस तरह का एक <clears throat> टेक्नोलॉजी बिजनेस इंक्यूबेशन यूनिट जो है मिलेट्स के ऊपर हमारे कंट्री में लगाना है करके आ रहे हैं। और ऐसे सारे चीज़ें रिक्वेस्ट जो है हम ministry of external affairs ICAR उनको भेजते हैं और जब वहाँ से अप्रूवल आता है तब हम उनको एक एमओयू के तरह कंट्री टू कंट्री एमओयू में इसको टेकअप करते हैं।
तो ये थे भारतीय श्री अन्न अनुसंधान संस्थान हैदराबाद की निदेशक DOCTOR C. Tara Satyavathi, जिनका मानना है कि ग्लोबल मिलेट्स हब के जरिए न केवल श्री अन्न को बढ़ावा देने का लगातार काम हो रहा है, बल्कि नए स्टार्टअप शुरू कर युवाओं के लिए रोजगार देकर आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास भी संस्थान की तरफ से किया जा रहा है। मेरे सहयोगी कैमरामैन आशीष शर्मा के साथ मैं ओपी यादव, DD News, दिल्ली।